Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं titan company के बारे में, जिसके करेंटली हम डेली चार्ट पर हैं। पहले मैंने इसमें बाइंग दिया हुआ है, अभी हमारे मेंबर ने ही रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स व्यू के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स वहाँ पर मिल जाएंगे। ये आज का ट्रेड था, तो इस टाइप के लर्निंग ट्रेड्स और long term short term stock suggestions आपको मिल जाएंगे। जब एक अच्छे लेवल पर होते हैं तो ये जाकर आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम अभी स्टॉक्स की बात करेंगे यहाँ पर, तो पहले मैंने आपको बाइंग के लिए दिया था 3500 के समथिंग, वहाँ से एक अच्छा ब्रेकआउट देता है, निकलता है। जब सेकंड ब्रेकआउट दिया तब भी आई थिंक वीडियो शेयर किया होगा। और दोनों टाइम मैंने एक चीज़ आपको बहुत क्लियरली कहा था, ये टॉप होने वाला है, दो बार ऑलरेडी रिटेस्ट हो चुका है, तो ब्रेकआउट करने के चांसेस हैं। लेकिन जब तक कि इसका ब्रेकआउट नहीं हो जाता है तब तक कोई मोमेंटम आपको ज़्यादा इसमें मिलने वाला नहीं है। ये टॉप ब्रेकआउट होगा जो कि ऑल टाइम हाई है, तभी एक मोमेंटम बनेगा। उसके बाद हम एक अच्छा मूव प्लान कर सकते हैं। फिर आपको करीब 4000 या उसके भी ऊपर बहुत अच्छा टारगेट दिख सकता है 4500 तक का, ठीक है। वहाँ से सेलिंग आना स्टार्ट हुआ। जब सेलिंग आ रहा था, बाइंग लेवल पर थे, तभी मैंने आपको वीडियो दिया था। आई थिंक इस लेवल पर ये जो कैंडल बनाया था उसके बाद शेयर किया था कि जैसा ये नेगेटिव बना रहा है तो अगर इसको ब्रेकआउट करना था इसी लेवल के आसपास होल्ड करके फिर निकल जाता तो ज़्यादा सही था। यहाँ भी जो सेलिंग के लिए आ रहा है ये कंटिन्यू कर सकता है। और गलती से भी अगर हम ये अपना जो बाइंग लेवल है इसको ब्रेक डाउन करते हैं तो फिर इसको होल्ड करने के लिए प्लान मत करिएगा, क्योंकि डायरेक्टली आपको 3300 और 3100 का टारगेट देखने के लिए मिल सकता है। फिलहाल अभी अगर हम देखें 3100 के लेवल पर हम ट्रेड कर रहे हैं, 1.7% से हम नेगेटिव हैं आज की डेट में, ठीक है। क्लोजिंग जो दिया है हमने, और एग्जैक्टली 3100 के आसपास के लेवल को हम रिटेस्ट कर चुके हैं अभी। अभी के लिए अगर आप समझोगे तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट रेंज रहा है। लास्ट अगर आप जुलाई अगस्त की बात करते हो, यहाँ पर सपोर्ट लिया था, देन ये रेजिस्टेंस आया, फिर ये सपोर्ट आया, फिर यहाँ पर अभी रेजिस्टेंस लिया है और अगेन सपोर्ट के आसपास हम ट्रेड कर रहे हैं। बड़े टाइम फ्रेम में आपको एक एम पैटर्न दिखेगा, बट अगर हम इस स्टॉक की ओवरऑल प्राइस की बात करते हैं तो 30% से ज़्यादा का करेक्शन बहुत कम ही आपको स्टॉक में देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और वो भी कोई आ, अगर कुछ बड़ा इवेंट हो जाता है तभी आपको ऐसा दिखता है। फिलहाल हम टॉप से 20% डाउन है अभी, ठीक है। ये तो अगर हम 30% की बात करेंगे तो 30% करीब 25% यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा और 30% करीब यहाँ पर कंप्लीट होने वाला है, जो कि करीब two thousand five hundred, six hundred के आसपास का लेवल है, ठीक है। तो अगर हम करंट लेवल से निकलते हैं तो मिनिमम 2800 तक का टारगेट हम अभी प्लान कर सकते हैं, जो मैंने आपको सेकंड चैनल पर ऑलरेडी एनालिसिस दिया, उसमें भी सेम चीज़ कहा है कि यहाँ पर अगर गलती से भी हम ये ब्रेकडाउन कर रहे हैं तो हम यहाँ पर 2800 के लेवल तक आ सकते हैं।
जो कि एक बहुत अच्छा लेवल हो सकता है बाइंग के लिए, शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म में क्वांटिटी ऐड करने के लिए, ठीक है। क्योंकि आ, कभी भी कुछ भी हो सकता है, कुछ आप कह नहीं सकते ज़्यादा। तो फिलहाल जैसा सेलिंग आ रहा है, अगर ये कंटिन्यू कर जाता है तो पाँच से सात परसेंट के करेक्शन के बाद यहाँ पर बाइंग के लिए प्लान किया जा सकता है, जो कि करीब टू थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास का लेवल है। बाकी करंट लेवल से भी हम क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं अगर करना है। इसके पहले यहाँ पर थर्टी परसेंट के आसपास सेल हुआ है, ठीक है, जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी टू का टाइम था। इसके बाद सिर्फ दस परसेंट, दस या पंद्रह परसेंट का करेक्शन है। जब टू थाउजेंड नाइनटीन के बाद टू थाउजेंड ट्वेंटी में जो करेक्शन आया था, ये एक अच्छा खासा करेक्शन था। इसमें आई थिंक फोर्टी परसेंट के आसपास कुछ डाउन था, थर्टी फाइव या फोर्टी, फोर्टी एट परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर फोर्टी एट परसेंट करेक्शन था। बाकी नॉर्मल करेक्शन इसके दस पंद्रह बीस परसेंट के ही रहते हैं जनरली, बीस परसेंट पच्चीस परसेंट, इससे ज़्यादा का नहीं दिखेगा आपको। ये देखोगे पच्चीस परसेंट का है सेम, अगर आप यहाँ पर देख लोगे तो ये पंद्रह परसेंट के आसपास का है, ठीक है, ये बीस परसेंट का है, ये पच्चीस परसेंट यहाँ पर भी है। तो पच्चीस परसेंट के आसपास ही मोस्टली होता है। तो अभी बीस परसेंट ऑलरेडी हो चुका है, तो यहाँ से अगर पाँच परसेंट सात परसेंट और फॉल कर जाता है तो एग्जैक्टली हम बाइंग लेवल्स पर आ जाएंगे, और जो कि एक अच्छा लेवल भी होगा, क्योंकि अगर अट्ठाईस सौ का लेवल आप आ जाते हो तो ये ब्रेकआउट आप रिटेस्ट करने वाले हैं, और ब्रेकआउट रिटेस्ट करके हो सकता है फिर एक बाइंग देखने के लिए मिल जाए। तो तीस परसेंट से ज़्यादा तो नॉर्मली मोमेंटम इसका नहीं होता है करेक्शन, ठीक है। तो इसके बाद हम बाइंग प्लान कर सकते हैं अगर आपको करना है। बाकी शॉर्ट टर्म बाइंग करना है तो आप करंट लेवल से भी प्लान कर सकते हो रिवर्सल के टाइम में। अभी डायरेक्टली प्लान मत करिएगा, मैंने आपको पहले भी कहा था डायरेक्टली प्लान मत करना, बट एक रिवर्सल के टाइम में आप यहाँ पर करंट लेवल से भी बाइंग प्लान कर सकते हो। ऑलरेडी ट्वेंटी परसेंट डाउन है तो अच्छा लेवल बन सकता है अगर रिवर्सल करता है, ठीक है। बाकी फिलहाल अभी सेलिंग के लिए है तो गिरते हुए स्टॉक को नहीं खरीदा जाता है, तो बाइंग जब तक रिवर्स ना करे तब तक कम से कम शॉर्ट टर्म के लिए अवॉइड करिए। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.